हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल edu Mitra में। मैं तरूण सोलंकी आपको प्रतिशत टॉपिक करवा रहा था पिछली क्लास में, तो प्रतिशत टॉपिक को हम आज फिर कंटिन्यू कर रहे हैं। पिछले क्लास में हमने 11 सवाल किए थे और आज हम 11 से आगे कर रहे हैं और दो टाइप कर लिए थे, तीसरा टाइप आज स्टार्ट कर रहे हैं। तो प्रथम पूज्य श्री गणेश जी महाराज और माँ सरस्वती जी के आशीर्वाद से चलिए प्रतिशत की दूसरी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये सवाल कह रहा है गेहूं के दाम में 20% की वृद्धि होने पर एक परिवार उसका उपभोग कितने प्रतिशत कम करे कि गेहूं पर होने वाला खर्च यथावत रहे। कितना रहना चाहिए? जो पहला था वही रहना चाहिए। पहले कितना था? यथावत का मतलब वही होता है जो पहले था वही रहना है। तो हमने माना गेहूं का मूल्य था पहले, खर्चा कितना करा था? 100 रुपए का। कितना करा था? 100 रुपए का। कितने की गेहूं के दाम में वृद्धि हो रही है? 20 की। तो 100 का 20% निकाल लो। 100 का 20% कितना होता है? 20 ही तो होता है। 100 का 20% 20 होता है। तो हमने वृद्धि कर दी, 100 में 20 की वृद्धि मतलब 120। अब वर्तमान में मूल्य हो गया 120, लेकिन वो क्या कह रहा है सवाल कि खर्च क्या रहना चाहिए? यथावत, मतलब पहले 100 था अब भी क्या रहना चाहिए? 100। हमने कर दिया कि ये हो गया 100। पहले 100 था अब भी 100 रखना है। तो कितने का अंतर है इनमें? वर्तमान में 120 का भाव बढ़ गया इसलिए 120 है, लेकिन हम खर्चा फिर भी क्या कर रहे हैं? 100 का। कितना कम कर रहे हैं? 20। तो 20 का खर्चा कम कर रहे हैं। कहां से कर रहे हैं? 120, क्योंकि वर्तमान मूल्य क्या था? ये है, भाव बढ़ने के बाद 120 इंटू प्रतिशत के लिए हम 100 करते हैं। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, दो के बड़े से एक बार, ये छह बार, छह का भाग इसमें दिया, ये गया एक बार, ये गया छह, ये गया आपके। तो आपका फाइनल आंसर आ गया सोलह सही दो बट्टा तीन प्रतिशत कम करना पड़ेगा। कितना कम करने पड़ेगा? सोलह सही दो बट्टा तीन प्रतिशत कम करना पड़ेगा। तो स्क्रीनशॉट ले लो आप। तो देखिए आपका नेक्स्ट सवाल। नेक्स्ट सवाल क्या कह रहा है आपको? प्याज के दाम में 25% की वृद्धि होने पर एक परिवार उसका वो कितने प्रतिशत कम करे, कितने प्रतिशत कम करे कि प्याज पर होने वाला खर्च यथावत रहे। ये जो पिछला मैंने आपको कराया था गेहूं वाला, इससे जस्ट पहले वाला सेम वैसे ही सवाल है। तो देखे इसे कैसे करते हैं। हमने वही माना कि प्याज का दाम पहले कितना खर्चा कर रहा था? 100 रुपए का दाम था 100 में। अब कह रहा है प्याज के दाम में 25% की वृद्धि हो रही है, हमने भी वृद्धि कर दी 25% की। 100 का 25% 25 ही होता है।
25 की वृद्धि करें तो प्लस में होगा तो 125। अब वर्तमान में 125 हो गया, क्यों? क्योंकि प्याज के दाम 25% बढ़ चुके हैं। लेकिन वो सवाल कह रहा है कि एक परिवार उसका वो कितने प्रतिशत कम करे कि प्याज पर होने वाला खर्च यथावत रहे। यथावत का मतलब पहले 100 था, अब भी 100 रखना है, हमने रख दिया 100। अब 100 है लेकिन वर्तमान भाव बढ़ने पर कितना हो गया था 125, तो हमें खर्चा क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। कितना करना पड़ेगा कम? 25। कितना करना पड़ेगा कम? 25। 25 करना पड़ेगा सर। कहां से करना पड़ेगा? वर्तमान दाम जो मूल्य बढ़ने के बाद वैल्यू क्या थी वहां से करना है 125 इंटू प्रतिशत निकालें तो 100 करेंगे। ये 25 के पाड़े से 5 बार, ये 25 के पाड़े से 4 बार, ये एक बार, ये 5 बार, तो आ गया आपका आंसर 20% कमी। तो कितनी कमी करनी पड़ेगी? 20% की कमी करनी पड़ेगी। तो सवाल का स्क्रीनशॉट ले ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का नेक्स्ट सवाल। नेक्स्ट सवाल क्या कह रहा है पढ़िए। टमाटर के दाम में 30% की वृद्धि होने पर एक परिवार उसका उपभोग कितने प्रतिशत कम करे कि टमाटर पर होने वाला खर्च केवल 17% बढ़े। कितना बढ़ना चाहिए? 17% बढ़ना चाहिए। तो पिछले जो सवाल किए थे उसमें कह रहा था यथावत रहना चाहिए, मतलब पहले जितना खर्चा कर रहे थे उतना ही होना चाहिए था। लेकिन इस वाला सवाल कह रहा है कि नहीं, कुछ तो बढ़ना चाहिए। बाजार भाव तो क्या बढ़ रहे हैं टमाटर के 30% के हिसाब से, लेकिन हम खर्च कितना बढ़ाएंगे? 17%। तो हमने माना कि हम खर्च करते थे पहले सौ रुपये, सौ खर्च, टमाटर के दाम क्या बढ़े? 30% बढ़ गए, 30%। तो 100 का 30% 30 ही होता है, तो हमने ऐड किया 130, 130 हो गए। अब कह रहा है कि 130 हो गए लेकिन टमाटर पर होने वाला खर्च 17% ही बढ़ना चाहिए। वो बढ़ेगा कहां से? 100 से ही तो बढ़ेगा खर्च। हमने बढ़ा दिया 17% बढ़ा दिया हमने। 17% कितना होता है 100 का? 17 ही होता है, तो उसमें ऐड किया 117। अब 130 भाव बढ़ने के बाद, होने के बाद हम खर्चा कर रहे हैं 117 का, तो कितना कम कर रहे हैं खर्चा, कितना कम कर रहे हैं? कम तो कर रही हैं क्योंकि भाव क्या थे 130 हो गए थे, हम खर्चा कितना कर रहे हैं 117 का ही कर रहे हैं। कितना कम कर रहे हैं? 13 का कर रहे हैं ना, 130 और 17 का अंतर 13 होता है, 13 का। तो ये 13 का खर्चा कम कर रहे हैं, कहां से कर रहे हैं? भाव तो 130 थे उस हिसाब से कर रहे हैं, तो 130 इंटू प्रतिशत के लिए हम 100 करते आए, एक जीरो से एक जीरो, तेरह से तेरह कैंसिल, तो हमारा आंसर आ गया 10% कम। तो कितना खर्च कम करना पड़ेगा? 10% खर्च कम करना पड़ेगा। तो रुपए में तो आ रहा है 13 रुपए, लेकिन प्रतिशत में आ रहा है 10%। तो स्क्रीनशॉट ले लो आप अपना।
ये रहा आज का चौथा सवाल आपके स्क्रीन पर। तो देखिए सवाल क्या कह रहा है। सवाल कह रहा है एक आयत की लंबाई में 20 प्रतिशत की वृद्धि होने पर उसकी चौड़ाई को कितने प्रतिशत कम करे कि उसका क्षेत्रफल केवल 8 प्रतिशत बढ़े। कह रहा है कि एक आयत की लंबाई में 20 प्रतिशत वृद्धि हो रही है। लंबाई में तो क्या हो रही है? वृद्धि। कितनी? लंबाई में वृद्धि हो रही है 20 प्रतिशत की। और हमें करना क्या है कि चौड़ाई को कितना कम करे कि क्षेत्रफल केवल 8 प्रतिशत बढ़े, ये कह रहा है। तो सवाल देखकर घबरा मत जाना, सवाल वैसा ही है जैसे हमने पिछले सवाल किए थे। तो देखिए हमने माना क्षेत्रफल था 100, क्षेत्रफल था 100, लंबाई में वृद्धि हुई 20 प्रतिशत की, प्लस की 20 प्रतिशत, तो 100 का 20 परसेंट बीस होगा, हमने ऐड किया 120। अब कह रहा है कि उसका क्षेत्रफल केवल 8 प्रतिशत बढ़े, तो क्षेत्रफल पहले 100 था, 100 से बढ़ना कितना चाहिए? 108 बढ़ना चाहिए। जब लंबाई बढ़ी, बताओ ये बात बताओ, जब लंबाई बढ़ेगी तो क्या क्षेत्रफल नहीं बढ़ेगा? क्योंकि क्षेत्रफल का आयत के क्षेत्रफल का आयत का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है? लंबाई इंटू चौड़ाई, यही तो होता है। तो बताओ क्षेत्रफल कब बढ़ेगा? जब लंबाई बढ़ा दूंगा तब भी क्षेत्रफल बढ़ेगा, और जब चौड़ाई बढ़ा दूंगा तब भी बढ़ेगा। हमने माना लंबाई एक थी, देखो एग्जांपल से समझ लेना, एक थी चौड़ाई भी एक, तब क्षेत्रफल क्या आया आपका? एक आया। मैंने लंबाई को क्या कर दिया? दो कर दिया, लंबाई को क्या कर दिया? दो, चौड़ाई को एक रखा, तब आपका क्षेत्रफल क्या आया? दो आया। तो देखिए लंबाई बढ़ो या चौड़ाई बढ़ो, बढ़ने से क्षेत्रफल भी बढ़ेगा, लंबाई घटेगी तो क्षेत्रफल भी घटेगा। तो लंबाई बढ़ रही है बीस प्रतिशत की, तो क्षेत्रफल भी 120 हो गया था। लेकिन वो कह रहा है कि उसकी चौड़ाई को कितने प्रतिशत कम करे कि क्षेत्रफल 108 रहे। तो हमने कहा क्षेत्रफल पहले 100 था, अब रखना कितना 108, बढ़ कितना, लंबाई बढ़ने से क्षेत्रफल हो गया कितना था 120। तो इनका अंतर कितने का आ रहा है? इनका अंतर तो आ रहा ही होगा, कितना का आ रहा है? 12 का। तो 12 का अंतर है, का अंतर आ रहा है 12 का। 12 का अंतर कहां से आ रहा है? 120 से, इंटू 100, एक जीरो से एक जीरो, बारह से बारह कैसा, दस प्रतिशत कम। तो इसकी चौड़ाई को कितने कम करना पड़ेगा? दस प्रतिशत कम करना पड़ेगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले ले, ना समझ आए तो वापस वीडियो को देखना। तो दोस्तों देखते हैं आज का नेक्स्ट सवाल आपकी स्क्रीन पर है। ये कह रहा है प्याज के दाम में 40 प्रतिशत की वृद्धि होने पर, 40 प्रतिशत की वृद्धि होने पर एक व्यक्ति अपना खर्च इस प्रकार करता है कि प्याज पर होने वाला खर्च केवल और केवल कितना बढ़ना चाहिए? 12 प्रतिशत बढ़ना चाहिए। यदि मूल्य वृद्धि से पूर्व 25 केजी प्याज की खपत करता था तो वर्तमान की खपत हमें ज्ञात करनी है। तो देखिए कैसे होता है ये सवाल। हमने माना पहले प्याज का दाम था 100, मतलब प्याज पर खर्च कितने करे थे हम, 100 रुपए। जब प्याज का दाम 40% बढ़ा तो हमारा खर्च भी बढ़ेगा 40%, तो 40% दाम बढ़ाया तो हमारा खर्च भी 40 बढ़ गया, तो 140 हो गया। दाम प्रतिशत में बढ़ा तो हमारा खर्चा भी तो बढ़ गया। लेकिन कह रहा है इस प्रकार करता है कि प्याज पर होने वाला खर्च केवल 12% बढ़ना चाहिए। हमने 100 से हमने 100 से 12% बढ़ा दिया, मतलब कि 112, 12% बढ़ाया तो हो गया ना 112। अब भाव बढ़ने से तो खर्चा हो रहा था 140 का, लेकिन हम खर्चा करना कितना चाहते हैं, 112 का। तो इनका अंतर कितने का है, 28 का नहीं है क्या? इनका अंतर 28 का नहीं है क्या? 28 का ही तो अंतर है। इनका अंतर है 28 का। कहां से है, 140, और प्रतिशत के लिए 100 करते हैं, क्योंकि हम पहले प्रतिशत में जान लेते हैं कि कितनी कमी कर रहे हैं हम खर्चे में, तो हमारा फिर निकल जाएगा खपत में भी कमी। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, चौदह एकम चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, तो हमारा आ गया बीस प्रतिशत कमी। कितनी कमी करनी पड़ेगी, बीस प्रतिशत कमी। यहां तक तो सवाल वही है जो हमने पिछले सवाल किए थे। सवाल में जो लाइन ऐड हुई है वो है कि यदि मूल्य में वृद्धि से पूर्व 25 केजी प्याज की खपत होती थी तो वर्तमान की खपत हमें बतानी है। तो 25 केजी प्याज की खपत कब हो रही थी, जब मूल्य बढ़ा था नहीं, जब मूल्य क्या था 100 रुपए, अब हो गया 140, लेकिन हम खर्चा कितना 112 का कर रहे हैं, तब 20% की कमी करनी पड़ेगी। तो कितनी कमी करनी पड़ेगी वो प्रतिशत कमी निकाल लेते हैं। 25 थी, 25 का 20% कमी निकाल लेते हैं हम, बीस बटा सौ, एक जीरो से एक जीरो, ये एक बार, ये पांच बार, पांच के बड़े से ये पांच बार। पहले खपत हो रही थी 25 की, अब कर रहे हैं 5 केजी कम, क्योंकि 20% कमी कर रहे हैं तो खपत में भी निकाला तो 5 केजी आ रहा है, तो 5 केजी क्या होगी, कमी तो करेगी। तो अब वर्तमान की खपत होगी आपकी 20 केजी, कितनी होगी, 20 केजी। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। हमारा सवाल जो कह रहा था वो पिछले वाला सवाल था, थोड़ी सी लाइन ऐड हुई थी, खपत कितनी होती थी, तो स्क्रीनशॉट ले लो अपना। तो देखिए आज का छठा सवाल, नेक्स्ट सवाल ये कह रहा है, ये सवाल मैं आपको जो पिछले सवाल दिए थे उसी के अनुसार है, उसमें वृद्धि हो रही थी, इसमें कमी हो रही है। और ये सवाल मैं आपको 2 3 1 जैसे इसलिए करा रहा हूं ताकि आपका अभ्यास होता रहे, आपकी जितनी प्रैक्टिस होगी आप उतने ही दक्ष बनते जाओगे। गणित का नियम यही है, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतने ही दक्ष बनते जाओगे। तो देखो ये सवाल कैसे होगा हल, देखते हैं। ये कह रहा है चाय के दाम में 25% की कमी होने पर एक दुकानदार अपना खर्च इस प्रकार करता है कि चाय पर होने वाला खर्च केवल 15% कम हो। कितना कम होना चाहिए? 15% कम होना चाहिए, लेकिन दाम कितना कम हो रहा है? 25% का। तो देखो सवाल कैसे होगा, वही पहले खर्च कितना कर रहे थे 100 रुपए, अब कह रहा है दाम 25 परसेंट की कमी हो रही है तो 100 का 25 परसेंट कितना होता है देख लेते हैं, 25 ही होता है, 100 का 25 परसेंट पच्चीस होता है, तो 25 की कमी कर दी, कितना हो गया दाम पिचहत्तर। अब हम खर्च कितना करना होगा पिचहत्तर, लेकिन दुकानदार क्या चाहता है कि मैं पिचहत्तर नहीं, मैं केवल पंद्रह प्रतिशत कम करूं। पहले सौ खर्चता था, अब कितना करना चाहता है कम, पंद्रह प्रतिशत कम करना चाहता है। कितना कम करना चाहता है, पंद्रह प्रतिशत कम। तो पंद्रह प्रतिशत कम कितना होगा, पिचासी, पिचासी तो होगा। खर्च कमी, जब दाम में कमी हुई तो पिचहत्तर हो गया, लेकिन दुकानदार खर्चा कितना कर रहा है, पिचासी का। तो इस बार खर्चा क्या कर रहा है, थोड़ा ज्यादा कर रहा है। कितने का खर्चा ज्यादा कर रहा है, दस का। कितने का कर रहा है, दस का। कहां से कर रहा है, दाम पिचहत्तर हुआ जहां से ही तो कर रहा है, पिचहत्तर से पिचासी कर रहा है इस बार, तो पिचहत्तर प्रतिशत के लिए वही सौ। अब क्या करोगे, तीन बार, ये कितनी बार जाएगा, चार बार, तो आपका आंसर है चालीस बट्टा तीन प्रतिशत। क्या करना पड़ेगा, वृद्धि करनी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी, वृद्धि करनी पड़ेगी। क्यों वृद्धि क्यों कर रहे हैं, पिचहत्तर से पिचासी, मतलब कि दस की वृद्धि तो कर रहे हैं, तो हम प्रतिशत में वृद्धि आ गई। जब ये वृद्धि आ गई और हमें पूछ रहा क्या है कि पहले तीस केजी खपत कर रहा था, पहले तीस केजी खपत कर रहा था, तो वर्तमान में खपत कितनी होगी बतानी है। तो पहले तीस था, तीस का हम चालीस बटा तीन प्रतिशत निकाल लेते हैं, चालीस बटा तीन प्रतिशत निकाल लेते तो बट्टे में सौ, एक एक दो से दो जीरो कैंसिल, तीन से तीन कैंसिल, तो हमारा आ गया चार केजी वृद्धि करनी पड़ेगी। ये क्या है, चार केजी वृद्धि करनी पड़ेगी, क्योंकि चालीस बटा तीन वृद्धि करनी थी तो केजी में चार केजी आ गई। पहले कर रहा था तीस केजी की, उसमें हमने ऐड किया चार केजी, तो बराबर कितने आ गई, चौंतीस केजी। कितना आ गया, चौंतीस केजी। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो और ना समझ आए तो वापस वीडियो को देखना ताकि आपको समझ आ जाएगा सवाल। तो देखिए आज का दूसरा टाइप यानी कि प्रतिशत का चौथा टाइप। तो चौथा टाइप हम कर रहे हैं, चौथे टाइप का पहला सवाल और आज का सातवां सवाल। तो ये देखिए ये टाइप कैसा होता है सॉल्यूशन इसका। ये कह रहा है गेहूं के दाम में 25 प्रतिशत की वृद्धि होने पर एक व्यक्ति 320 रुपए में, एक व्यक्ति 320 रुपए में 4 केजी गेहूं कम खरीद पाता है, तो बताओ वर्तमान मूल्य या बढ़ावा दाम और पूर्व दाम। तो कैसे हल करते हैं देखिए, 25 प्रतिशत की वृद्धि होने पर 320 रुपए में 4 केजी कम खरीद पाता है। क्यों ना हम 320 का 25 परसेंट निकाल लेते हैं कि कितना है, क्योंकि दाम 25 परसेंट बढ़ रहा है तभी तो 320 पहले खर्चा जो कर रहा था उसमें पूरा उसके पास आ रहा था गेहूं, लेकिन अब आ रहा नहीं है, 4 केजी कम आ रहा है, तो 25 परसेंट निकाल रहे हैं।
पच्चीस के बारे से एक बार, ये पच्चीस के बारे से चार बार, ये चार के बारे से कितना? आठ बार। तो हमारा आया अस्सी रुपये। कितना आया? अस्सी रुपये। कितना गेहूँ कम खरीद पा रहा है? चार के जी। तो अस्सी रुपये। हम, आपको पता होना चाहिए कि रुपए ऊपर होता है और क्वांटिटी नीचे, यानी कि जो वस्तु है उसका बार नीचे होगा और उसका मूल्य ऊपर होगा। तो एक का आ जाएगा, मतलब कि एक केजी का दाम आ जाएगा आपके पास कितना है, तो कितनी बार आया? बीस। तो एक केजी का मूल्य क्या है? बीस रुपए। ये बीस रुपए है, ये क्या है? वर्तमान मूल्य तो है। क्यों? क्योंकि पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि हुई तब चार केजी चावल कम खरीद रहा था। तो हमारे अनुसार अगर उसके पास अस्सी रुपए और होते तो वो चार केजी चावल खरीद पाता। तो हमने अस्सी में चार का भाग दिया तो हमारे पास आ गए बीस रुपए। तो ये बीस रुपए हो गए वर्तमान मूल्य। तो लिख लो इसके, ये हो गया पहला सवाल। दूसरा कह रहा है पूर्व दाम। दूसरा कह रहा है पूर्व दाम क्या था? तो बताओ, जब 25 प्रतिशत की वृद्धि हुई थी, 25 की वृद्धि मतलब 125 का मूल्य क्या था? 20 रुपए। 125 का मूल्य था 20 रुपए। तो 100 प्रतिशत वैल्यू क्या होगी? 100 प्रतिशत मतलब कि पहले वाली पूर्व दाम ही तो पूछ रहा है, तो 100 प्रतिशत वैल्यू निकाल लेते हैं। 20 बट्टा 125 इंटू ये 100 इधर चला जाएगा, तो 25 के बारे से पांच बार, 25 के बारे से चार बार, ये 5 के बारे से एक बार और ये चार बार, तो चार इंटू चार सोलह रुपए, चार इंटू चार सोलह रुपए। तो ये आ गया आपका पूर्व दाम, ये आ गया पूर्व दाम। ये आपका सेकंड वाला प्रश्न भी हल हो गया। तो पहले वर्तमान का तो आया बीस रुपए, हमने लिख दिया, और सेकंड का आया सोलह रुपए। तो परीक्षा में आपसे दोनों मूल्य नहीं पूछेगा, परीक्षा में तो या तो पूछेगा वर्तमान या पूछेगा पूर्व। तो वर्तमान पूछे तो, तो आपका पहले उत्तर सबसे पहले वही आएगा वर्तमान, और अगर पूर्व पूछे तो आपका एक स्टेप थोड़ा आगे चलना पड़ेगा और पूर्व दाम आपके पास आ जाएगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। देखिए नेक्स्ट सवाल आपकी स्क्रीन पर, आठवां सवाल टाइप चौथा, ये कह रहा है चीनी के दाम में 10 प्रतिशत की वृद्धि होने पर एक व्यक्ति उन्नीस सौ अस्सी रुपए में उन्नीस सौ अस्सी रुपए में छह केजी चीनी कम खरीद पाता है। तो जाहिर सी बात है जब वृद्धि होगी तो चीनी जितने रुपए में पहले खरीदे थे उतने रुपए में अब क्या करेंगे, कम ही खरीद पाएंगे। तो क्यों ना पिछले वाले की तरह हम उन्नीस सौ अस्सी का कितनी वृद्धि हो रही है, दस की, तो उसका दस प्रतिशत निकाल लेते हैं। कितनी वृद्धि हो गई, एक से एक जीरो, दो से दो जीरो, तो हमारा है वन नाइन एट, यानी कि एक सौ अट्ठानवे। तो एक सौ अट्ठानवे रुपये अगर उसके पास और होते तो वो क्या खरीद पाता, छह के जी चीनी और खरीद पाता। तो हम एक सौ अट्ठानवे रुपये में क्या छह के जी का भाग दे देते हैं तो हमारे पास एक के जी की वैल्यू आ जाएगी। तो हमने भाग दिया छह के बाड़े से एक बार, ये छह के बाड़े से तीन बार और ये फिर तीन बार, तो आ गया तैतीस रुपये। क्या आ गया, तैतीस रुपये। ये तैतीस रुपये क्या है, वर्तमान मूल्य तो है आपका। तो पहले प्रश्न का उत्तर आपके सामने आ गया, वर्तमान मूल्य क्या आ गया, तैतीस रुपए। अब हम निकाल रहे हैं पूर्व मूल्य, यानी कि दूसरा प्रश्न का आंसर। तो पूर्व मूल्य क्या होगा वो देखो कैसे, जब 10% बढ़ा तो हम 100 में हर चीज ऐड कर रहे हैं, अगर वृद्धि हो रही है तो उसको 100 में ऐड कर रहे हैं और कमी हो रही है तो 100 से लेस कर रहे हैं। तो 10% बढ़ने का अर्थ क्या हो गया, 110। जब 110 वैल्यू थी तब मूल्य था तैतीस रुपए, और जब 100% वैल्यू हम ज्ञात करेंगे तो क्या हो जाएगा, तैतीस बटा एक सौ दस इंटू सौ, एक जीरो से एक जीरो, ग्यारह के बारे से एक बार और ये तीन हुआ, तो आपका आंसर आएगा तीस रुपए। कितना आंसर आएगा आपका, तीस रुपए। तो वर्तमान का आपका आंसर आया था तैतीस रुपए और पूर्व का आया आपका तीस रुपए। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। देखिए नेक्स्ट सवाल आपकी स्क्रीन पर, यह सवाल कह रहा है पेट्रोल के दाम में दस प्रतिशत की कमी होने पर। पिछला सवाल किया था उसमें वृद्धि हो रही थी, इस बार क्या हो रही है, कमी हो रही है। तो आप वृद्धि या कमी देखकर घबरा मत जाना। आपके सामने मैं प्रतिशत के जितने भी टाइप है वो सारे टाइप आपके सामने मैं प्रेजेंट करूंगा और उन सारों का सॉल्यूशन आपको मैं करवाऊंगा, और मेरी कोशिश रहेगी आपका ऑनलाइन ही टेस्ट लेने की। तो देखो ये सवाल करते हैं, पेट्रोल के दाम में दस प्रतिशत की कमी होने पर एक व्यक्ति तेरह सौ पचास रुपए में दो लीटर पेट्रोल अधिक खरीद पाता है। तो जाहिर सी बात है जब मूल्य में कमी होगी तो क्वांटिटी हम क्या कर पाएंगे, ज्यादा ही खरीद पाएंगे। तो तेरह सौ पचास रुपए में दो लीटर पेट्रोल अधिक खरीद पा रहे हैं, तो वही हम तेरह सौ पचास का क्या निकाल लेते हैं, दस प्रतिशत की कमी हो रही है तो वो निकाल लेते हैं कितनी हो रही है, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक, तो हमारे पास आ रहा है एक सौ पैंतीस रुपये उसके पास इस बार क्या हो रहा है, ज्यादा। एक सौ पैंतीस रुपये उसके पास क्या है, ज्यादा है। क्यों? क्योंकि दस प्रतिशत की मूल्य में कमी हो गई। तो एक सौ पैंतीस कितना लीटर कम खरीद पा रहा है, दो लीटर, तो उसमें दो का भाग दे दिया ताकि हमारे पास क्या आ जाएगी, एक लीटर की वैल्यू आ जाएगी। तो हमने दो के बारे से इसको काटा छह बार, फिर कटा सात बार, फिर कटा, तो हमारे पास आ गया सिक्सटी सेवन पॉइंट पाँच, क्या आ गया सिक्सटी सेवन पॉइंट पाँच रुपए। तो ये कब का वैल्यू है, जब दाम दस प्रतिशत कम हुए, तो ये आ गया वर्तमान मूल्य। तो आपके पहले प्रश्न का उत्तर है ये अब दूसरा प्रश्न पूर्व दाम, तो पूर्व दाम का निकाल रहे हैं हम दूसरा प्रश्न, पूर्व दाम दस प्रतिशत की कमी होने पर, तो पिछले सवाल में वृद्धि हो रही थी तो हमने सौ में ऐड किया, इस बार क्या हो रही है कमी, तो हम सौ में लेस कर देंगे। तो जो नब्बे परसेंट वैल्यू है वो उसका वैल्यू क्या है सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव, और सौ के जी की वैल्यू क्या हो जाएगी सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव अपॉन में नब्बे और इंटू सौ, ये पॉइंट हटा नीचे जीरो, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, नौ के बाड़े से एक हुआ, नौ के बाड़े से सात हुआ, क्योंकि सात नहीं तिरसठ, तिरसठ होगा चार फिर पैंतालीस, तो आपके पास आ गया पूर्व दाम पिचहत्तर रुपये। पूर्व दाम क्या थे पिचहत्तर रुपये और वर्तमान मूल्य सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव रुपये। तो जब दाम में कमी हुई तो हमारा मूल्य क्या था वर्तमान का सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव, और जब दाम सौ प्रतिशत वैल्यू याद की तो आ रहा है पिचहत्तर, यानी कि पूर्व दाम। तो देखिए टाइप फोर में दसवां सवाल, दसवां सवाल आपकी स्क्रीन पर यह कह रहा है चावल के दाम में बीस प्रतिशत की कमी होने पर एक व्यक्ति बारह सौ पचास रुपए में पांच केजी चावल अधिक खरीद पाता है। तो आपको पता है मूल्य कम होगा तो वस्तु तो अधिक खरीद पाएगा ही, तो हम उसी सवाल की तरह बारह सौ पचास का बीस प्रतिशत निकाल लेते हैं। तो आप देखिए साथ में इसको हल कर सकते हैं, पहले तो बीस प्रतिशत निकाल फिर उसके बाद हम करते थे। तो इसमें क्या करो, स्पीड बढ़ाने के लिए इसमें ही डायरेक्ट आप पांच का भाग दे दिया करो, जितना कम खरीद पाता है जितना अधिक खरीद पाता है उसका भाग यहीं पर दे दो, तो सीधी वैल्यू आपकी आ जाएगी। तो एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, ये पांच के बारे से एक बार, ये पांच के बारे से दो बार, ये पांच के बारे से पांच बार, तो आपका आंसर आ गया पचास रुपए। क्या आ गया पचास रुपए। तो ये पचास रुपए क्या है, पचास रुपए आपके सामने क्या है बीस प्रतिशत कम होने पर, बीस प्रतिशत कम वर्तमान हुआ था, तो आपका आ गया पहले प्रश्न का उत्तर वर्तमान का कितना आया पचास रुपए। अब हमें ज्ञात करना है पूर्व दाम, तो सेकंड प्रश्न कह रहा है पूर्व दाम, तो पूर्व दाम हम निकाल लेते हैं। कब अस्सी प्रतिशत, क्योंकि बीस प्रतिशत की कमी हुई थी तो ये मूल्य क्या हो गया अस्सी प्रतिशत, तो अस्सी प्रतिशत की वैल्यू क्या है पचास, तो सौ प्रतिशत की वैल्यू क्या होगी पचास बट्टा अस्सी इंटू सौ इंटू सौ, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, ये चार के पाड़े से दो बार, ये चार के पाड़े से पच्चीस बार, ये कितना हो गया पच्चीस को पांच से गुणा किया तो कितना हो गया एक सौ पच्चीस। एक सौ पच्चीस में आपने दो का भाग दिया तो दो के बड़े से एक बार, ये दो के बड़े से छह बार, फिर दो के बड़े से दो बार, फिर एक बचा पांच, तो आ गया जो पूर्व दाम आया वो आपके सामने आया है बासठ दशमलव पांच रुपए। क्या आया? बासठ दशमलव पांच रुपए। और वर्तमान क्या था? पचास रुपए, और पूर्व आया बासठ दशमलव पांच रुपए। टाइप फाइव, टाइप फाइव में पहला प्रश्न और आज का ग्यारहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। तो ये टाइप क्या कह रहा है, देखिए प्रश्न पढ़ते हैं। ये कह रहा है एक वस्तु की कीमत पहले बीस प्रतिशत वृद्धि की गई तथा पुनः बीस प्रतिशत घटा दी गई, तो बताओ वस्तु की कीमत कितने प्रतिशत बढ़ी या घटी, बढ़ी या घटी। तो देखो इस सवाल को हम चार पांच मेथड से कर सकते हैं। जो मेथड आपको इजी लगे उसी मेथड से आप करो। तो हमने पहला मेथड लिया इजी मेथड। हमने माना वस्तु की कीमत थी सौ रुपये, सौ रुपये थी, पहले बीस प्रतिशत वृद्धि की गई, मतलब सौ में बीस की वृद्धि एक सौ बीस बट्टा सौ, फिर बीस प्रतिशत घटा दी गई, अर्थात बीस सौ से लेस किया तो अस्सी बट्टा सौ, दो जीरो से दो जीरो, एक दो एक दो, तो बारह को आठ से गुणा किया नाइन्टी सिक्स, बारह को आठ से गुणा किया नाइन्टी सिक्स। पहले वस्तु की कीमत क्या थी सौ, अब क्या है नाइन्टी सिक्स, कितनी कमी आई चार प्रतिशत की। तो ये हम डायरेक्ट चार प्रतिशत नहीं निकल सकते, लेकिन कैसे लिखते हैं वो भी देख लो। चार, चार की कमी कहां से हुई थी सौ वाली वस्तु पर, सौ से इंटू प्रतिशत के लिए सौ करते हैं, तब आपके सामने आ गया चार प्रतिशत। तो आपको पता है हम इतना करने के बाद ही चार प्रतिशत आना है, तो उसको डायरेक्ट आप क्या कर दो, प्रतिशत ही मान लिया करो। अब देखो दूसरा तरीका, सेकंड दूसरा तरीका है वही एक्स स्क्वायर बट्टा सौ प्रतिशत कमी। ये एक फार्मूला है और फार्मूला आपको इसमें रटना पड़ेगा। ऊपर वाला तो आप कर सकते हो, इसमें आपको ये भी पता चल जाएगा कितनी कमी हो रही है या वृद्धि हो रही है, लेकिन इसमें आपको रटना ही पड़ेगा। और ये फार्मूला वहीं लगेगा जहां दोनों प्रतिशत समान हो। जैसे इसमें बीस प्रतिशत वृद्धि है और बीस प्रतिशत कमी है, तब ये फार्मूला लगेगा। या दस प्रतिशत की वृद्धि हो दस प्रतिशत कमी, मतलब कि प्रतिशत क्या होनी चाहिए समान, तब भी ये फार्मूला लगा सकते हो। एक्स स्क्वायर बट्टा सौ प्रतिशत क्या आएगी कमी, इसमें हमेशा कमी ही आएगी। तो देखो लगाते हैं एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर मतलब वो प्रतिशत क्या थी बीस, तो एक्स स्क्वायर का कर देते हैं बीस इंटू बीस बट्टा सौ, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, तो आ गया चार प्रतिशत कमी। क्या आ गया चार प्रतिशत कमी, क्योंकि दो दूनी चार, तो चार प्रतिशत कमी। देखते हैं तीसरा, तीसरा मेथड, तीसरा मेथड भी वही है, formula base, x plus minus y plus minus X Y upon में सौ, अपॉन में सौ। तो x क्या था, चाहे तो वृद्धि मान लो x को या कमी मान लो, तो हमने माना x को वृद्धि, तो पहले हुई थी 20 की वृद्धि, अब हो रही है माइनस का चिन्ह लेना है कब, जब कमी हो तब हमने माइनस का चिन्ह ले लिया 20 की कमी, ठीक है। अब देखो क्या ले, अब हमने लिया 20 इंटू बीस, तो एक बीस था प्लस का, एक था माइनस का, तो सिंबल यहां पर क्या आएगा, माइनस के आएगा, क्योंकि प्लस माइनस माइनस होगा, बट्टे में सौ, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, तो एक बीस प्लस का एक बीस माइनस का, हम इसको कैंसिल कर देते हैं, तो आपके पास क्या आएगा, दो दूनी चार, ये चार किसका है, माइनस का, तो इसका अर्थ हुआ कि चार प्रतिशत की क्या हुई, कमी हुई। इस माइनस का सिंबल आपको ये बताने की कोशिश कर रहा है कि चार प्रतिशत कीमत में कमी हुई। तो आया समझ में? तो ये भी था फार्मूला, दो नंबर भी फार्मूला था, और पहला नंबर था आपका बेसिक कॉन्सेप्ट, और चौथा करते हैं वो भी है आपका बेसिक कॉन्सेप्ट। पहला और चौथा लमसम एक समान है, तो देखो कैसे, हमने माना वस्तु की कीमत सौ, पहले हो रही है बीस प्रतिशत की वृद्धि, तो हमने की बीस प्रतिशत की वृद्धि, सौ का बीस परसेंट बीस होता है, तो हो गया एक सौ बीस, तो हो गया एक सौ बीस। अब कह रहा है पुनः बीस प्रतिशत घटा दी गई, तो हम घटा देते हैं बीस प्रतिशत, तो एक सौ बीस का बीस प्रतिशत कितना होता है, चौबीस नहीं होता क्या, चौबीस ही तो होता है। तो एक सौ बीस में से चौबीस लेस किया तो क्या आ गया छियानवे। पहले कीमत थी शुरुआती कीमत सौ, अब क्या हो गई, वृद्धि और कमी होने के बाद छियानवे हो गई थी, तो सौ माइनस छियानवे बराबर क्या आ गई, चार प्रतिशत की कमी। क्या आ गई, चार प्रतिशत की कमी। तो सवाल इजीली समझ आए होंगे, इसको चार तरीके से कर सकते हैं। मैं हमेशा आपको इसी तरीके से करने का कहूंगा, पहले वाले तरीका, क्योंकि इस तरीके से हम प्रतिशत भी करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस भी करेंगे और डिस्काउंट भी इसी से करेंगे। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आना बहुत ज़रूरी है। बाकी आपको समझ ना आए तो कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, लेकिन पहले वाला सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि इससे हम आगे आगे जो सवाल करेंगे वो इससे कर सकते हैं। तो देखिए आज का नेक्स्ट सवाल, तो देखिए टाइप फाइव का आखिरी सवाल और आज का भी आखिरी सवाल, बारहवां सवाल। तो ये सवाल आपकी स्क्रीन पर।
सवाल देखो क्या कह रहा है। एक सिनेमा हॉल में टिकट की दर में, टिकट की दर में 20% की कमी होने पर, जब टिकट की दर में कमी हुई है तो कह रहा है दर्शकों की संख्या में 40% की वृद्धि हो जाती है। तो जाहिर सी बात है जब टिकट में कमी होगी तो दर्शक अपने आप ही बढ़ जाएंगे, हो जाती है। तो बताओ सिनेमा हॉल की आय कितनी प्रतिशत कमी या वृद्धि हुई, तो आय में क्या फर्क पड़ा यह हमें बताना है। तो जो हमने पिछला सवाल किया था उसमें हमने चार मेथड किए थे, तो उसमें से तीन मेथड आपका यहां पर काम आ सकते हैं। एक आएगा नहीं, मैंने आपको बताया था दोनों प्रतिशत सेम होने चाहिए, वो एक्स स्क्वायर बट्टा सौ प्रतिशत कमी वाला। तो तीन से हम करते हैं इसको हल। तो पहला मेथड हल कर रहे हैं कि सिनेमा हॉल की आई थी सौ, जब टिकट की दर में बीस की कमी हुई, मतलब कि सौ में बीस की कमी मतलब अस्सी बट्टा सौ, तब क्या करें, तब दर्शकों की संख्या चालीस परसेंट बढ़ जाती है, मतलब कि एक सौ चालीस बट्टा सौ हो गया। सौ से सौ कैंसिल, एक दो एक दो। अब चौदह को आठ से गुणा करनी है तो आपका आ गया एक सौ बारह। तो ये एक सौ बारह आप डायरेक्ट नहीं लिख सकते क्योंकि आपके अब है एक सौ बारह, लेकिन पहले इनकम कितनी थी सौ, अब है एक सौ बारह, तो कितनी बढ़ी बारह प्रतिशत। कितनी बढ़ी बारह प्रतिशत बढ़ी। ये वृद्धि हुई है, लिख लेना बारह प्रतिशत वृद्धि। अब उसको करते हैं दूसरे मेथड से। दूसरा मेथड क्या था, x plus minus y plus minus x y upon में सौ, यही तो था। तो x की जगह हम ले लेते हैं बीस परसेंट कमी, तो हमने माना बीस प्रतिशत क्योंकि कमी हो रही माइनस में लेंगे, y की जगह प्लस का चालीस प्रतिशत और वही यहां पर सिंबल आ जाएगा बीस इंटू चालीस बट्टा सौ, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, तो माइनस का बीस और प्लस का चार, तो कितना बचा प्लस का बीस, प्लस का बीस बचा, और ये ये कितना हो गया माइनस का आठ, माइनस का आठ हो गया। तो आपके सामने क्या बढ़ा, बीस में से आठ गया तो बारह प्रतिशत क्या बढ़ा, बारह प्रतिशत की वृद्धि, क्योंकि बारह क्या रहा है प्लस का आ रहा है, तो प्लस का अर्थ क्या होता है वृद्धि तो हो रही है, तो हो गया दो में। अब करते हैं तीसरा मेथड। तीसरा मेथड वही हमने मानी आई सौ थी, आई थी सौ, दर्शकों की संख्या चालीस प्रतिशत वृद्धि हो रही है और टिकट की दर में बीस प्रतिशत की कमी हो रही है। तो टिकट की दर में बीस प्रतिशत की कमी का मतलब सौ में से बीस की कमी मतलब अस्सी, तो सौ में मतलब अस्सी हो गया, और दर्शक कितने? चालीस प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, तो अस्सी का चालीस प्रतिशत फिर वृद्धि कर देते हैं तो कितना होता है? अस्सी का चालीस परसेंट कितना होता है? बत्तीस नहीं होता? अस्सी का चालीस परसेंट बत्तीस होता है, तो चालीस परसेंट बत्तीस होता है, तो अस्सी और बत्तीस को आपने ऐड किया तो कितना हो रहा है? एक सौ बारह। तो पहले आपकी आई थी सौ, अब है एक सौ बारह, तो इनका अंतर कितना है? बारह का। तो ये क्या हो गया? बारह प्रतिशत। क्या हो रहा है? बारह प्रतिशत वृद्धि हो रही है। क्या हो रही है? वृद्धि हो रही है। तो देखो पहले तरीके से भी हमारा आंसर बारह प्रतिशत वृद्धि, दूसरे से भी बारह प्रतिशत वृद्धि और तीसरे मेथड से भी बारह प्रतिशत वृद्धि आया। तो जो तरीका आपको उचित लगे, जो तरीका आपको अच्छे से समझ आया, उसी तरीके से आप कर सकते हो। लेकिन मैं फिर भी आपको कहूंगा पहला तरीका सबसे बेस्ट है, उससे करने की कोशिश करना। तो स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका। तो दोस्तों मेरे द्वारा समझाया गया प्रतिशत टॉपिक आपको समझ आ रहा होगा, ये मैं उम्मीद कर रहा हूं। तो अगर मेरा समझाया हुआ आपको समझ आ रहा है तो मेरे चैनल को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और नई नई अपडेट लेने के लिए बेल आइकन को दबाना मत भूलना। मेरे चैनल पर नए नए वीडियो आते रहेंगे, अलग अलग टॉपिक मैं लाता रहूंगा मैथ के। मैंने अभी प्रतिशत करवाया है आपको, धीरे धीरे प्रतिशत से आगे जाएंगे, लाभ हानि करेंगे, उसके बाद एडवांस मैथ भी हम करेंगे। आपका स्नेह और आशीर्वाद रहा और सहयोग रहा दोस्तों, तो मैं सारे सब्जेक्ट इस चैनल पर लाने की कोशिश करूंगा। सारे सब्जेक्ट के टीचर लाएंगे और आपका भाई आपके साथ है। तो जय हिंद, जय भारत।